दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का ओनली Top Study चैनल पर स्वागत करता हूं। आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं भारत के सभी प्रमुख युद्ध से संबंधित दोस्तों 35 ऐसे महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर्स जो कि अक्सर परीक्षाओं में पूछे गए हैं। अगर आप लोगों ने इस वीडियो को पूरा एंड तक देख लिया, युद्ध से संबंधित इन 35 क्वेश्चन से बाहर कोई क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा क्योंकि बार-बार यही रिपीट होते हैं। तो पूरी वीडियो को ध्यान से एंड तक देखिएगा। दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर भी जरूर कर देना। कन्नौज का युद्ध कब लड़ा गया, ये आपका पहला क्वेश्चन है। अगर आपको आंसर पता है दोस्तों तो कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। देखिए, कन्नौज का युद्ध लड़ा गया था 1540 में, यानी कि पहले क्वेश्चन का राइट आंसर ए हो जाएगा। दूसरा क्वेश्चन है, किसने चौसा की लड़ाई जो कि 1539 में हुई थी में हुमायूं को पराजित किया था? दोस्तों, दूसरे क्वेश्चन का सही उत्तर क्या रहेगा? शेर शाह सूरी को, यानी कि C is the right answer. देखिए, तीसरा क्वेश्चन है, घाघरा का युद्ध कब लड़ा गया? मेरे प्यारे दोस्तों, इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या रहेगा जल्दी से बताइए। 1529 में, यानी कि तीसरे क्वेश्चन का राइट आंसर डी हो जाएगा भाई। क्वेश्चन नंबर फोर है, पानीपत की दूसरी लड़ाई जो कि 1556 में हुई थी, निम्नलिखित में से किसके बीच हुई थी? क्वेश्चन नंबर फोर का सही उत्तर रहेगा अकबर और हेमू के बीच में, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। SSC जीडी का भी एग्जाम चल रहा है, उसमें लगातार क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं युद्ध से संबंधित, तो पूरी वीडियो को देखिएगा। प्रसिद्ध दस राजाओं का युद्ध, दस राज युद्ध किस नदी के तट पर लड़ा गया था, यह भी बहुत बार पूछा जाता है भाई। दस राजाओं का युद्ध, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा परुष्णी नदी के तट पर, यानी कि राइट आंसर डी हो जाएगा। ठीक है भाई। क्वेश्चन नंबर फाइव है, प्रसिद्ध दस राजाओं का युद्ध, दस राग युद्ध किस नदी के तट पर लड़ा गया था? तो सही आंसर रहेगा दोस्तों परुष्णी नदी के तट पर, यानी कि D is the right answer. देखिए, अगर आप लोग किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं तो आप हमारी मास्टर PDF को ले लीजिए, इसमें आपको सारे सब्जेक्ट मिल जाएंगे पूरी लाइफ टाइम के लिए, और ये मात्र एक सौ सत्तर रुपये की PDF है। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स और हमारे व्हाट्सअप नंबर दोनों जगह मिलेगा। लिंक पर क्लिक करना है, पेमेंट करना है, PDF आपको तुरंत ही मिल जाएगी। छठा क्वेश्चन है, कारगिल युद्ध किस वर्ष लड़ा गया?
दोस्तों क्वेश्चन नंबर सिक्स का सही आंसर क्या रहेगा? कारगिल युद्ध किस वर्ष लड़ा गया? तो राइट आंसर रहेगा 1999 में, यानी कि छठे क्वेश्चन का राइट आंसर सी हो जाएगा दोस्तों। क्वेश्चन नंबर सात है, प्रथम भारत पाक युद्ध कब लड़ा गया? प्रथम भारत पाक युद्ध दोस्तों कब लड़ा गया? तो सही आंसर रहेगा 1965 में, यानी कि C is the right answer. Question number eight है, भारत चीन युद्ध कब लड़ा गया? राइट आंसर रहेगा 1962, ए राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन है, भारत और पाक का वह युद्ध जिसके परिणाम स्वरूप बांग्लादेश एक स्वतंत्र देश बना, कब लड़ा गया था? 1971 में दोस्तों। नौवें क्वेश्चन का राइट आंसर बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दस है, पानीपत की तीसरी लड़ाई जो कि 1761 में हुई थी, किनके बीच हुई थी? तो सही आंसर रहेगा अहमद शाह अब्दाली और मराठा के बीच। दसवें क्वेश्चन का राइट आंसर सी हो जाएगा, यह आपको याद रखना है। ग्यारहवा क्वेश्चन है, धर्मत का युद्ध जो कि सोलह सौ अट्ठावन में हुआ था, निम्न में से किसके बीच लड़ा गया? सही आंसर रहेगा औरंगजेब और दारा शिकोह के बीच। ठीक है, औरंगजेब और दारा शिकोह, यानी कि राइट आंसर डी हो जाएगा ग्यारहवें क्वेश्चन का सही उत्तर। बारहवां क्वेश्चन है, खानवा का युद्ध में बाबर ने किसे हराया था? खानवा के युद्ध में बाबर ने किसे हराया था? दोस्तों इस क्वेश्चन का सही उत्तर क्या रहेगा? राणा सांगा को, यानी कि C is the right answer. Question number thirteen है, तराइन का प्रथम युद्ध निम्नलिखित में से किसके बीच हुआ था? तराइन का प्रथम युद्ध दोस्तों किसके बीच हुआ था? मोहम्मद गोरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच हुआ था दोस्तों। थर्टीन क्वेश्चन का राइट आंसर आपका बी हो जाएगा। हाइडेस्पीज या वितस्ता का युद्ध जो कि 326 ईसा पूर्व में किन किन शासकों के बीच हुआ था? सिकंदर एवं पोरस के बीच हुआ था दोस्तों। यह भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यह भी एग्जाम में भी क्वेश्चन आया था। पंद्रहवा क्वेश्चन है, चंदावर का युद्ध ग्यारह सौ चौरानवे ईस्वी में हुआ था, किनके मध्य हुआ था? ये हुआ था दोस्तों मोहम्मद गोरी और जयचंद के मध्य, यानी कि पंद्रहवें क्वेश्चन का राइट आंसर सी रहने वाला है। सोलहवां क्वेश्चन है, चंदेरी का युद्ध किनके मध्य हुआ?
देखिए चंदेरी का युद्ध हुआ था बाबर और मेदिनी रॉय के मध्य, यानी कि राइट आंसर सी हो जाएगा। सत्रहवां क्वेश्चन है, वहीनंद का युद्ध निम्नलिखित में से किनके बीच लड़ा गया था? महमूद गजनवी और आनंद पाल के बीच में, यानी कि सत्रहवें क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों बी हो जाएगा। अट्ठारहवां क्वेश्चन है, प्ला, प्लासी का युद्ध जो कि सत्रह सौ सत्तावन में हुआ था, किसके बीच लड़ा गया? अंग्रेजों एवं सिराजुद्दौला के बीच। अट्ठारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर बी हो जाएगा भाई। उन्नीसवां क्वेश्चन है, दक्षिणी भारत का तकोलम का युद्ध किसके बीच हुआ था? तो सही आंसर रहेगा चोल एवं राष्ट्रकूटों के बीच हुआ था, यानी कि right answer is option A हो जाएगा। बीसवां क्वेश्चन है, वांडीवास का युद्ध 1760 में हुआ दोस्तों, किनके मध्य हुआ ये आपको बताना है। <clears throat> तो सही आंसर रहेगा अंग्रेजों एवं फ्रांसीसियों के बीच हुआ था। बीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर ए रहने वाला है। इक्कीसवां क्वेश्चन है, तालीकोटा का युद्ध कब लड़ा गया? तालीकोटा का युद्ध दोस्तों कब लड़ा गया? तो सही आंसर क्या रहेगा? पंद्रह में, यानी कि इक्कीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों बी हो जाएगा। बाईसवां क्वेश्चन है, हल्दी घाटी का युद्ध कब लड़ा गया? सही आंसर रहेगा पंद्रह में, यानी कि A is the right answer. Panipat का प्रथम युद्ध कब लड़ा गया? 1526 ईस्वी में, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। चौबीसवां क्वेश्चन है, तराइन का द्वितीय युद्ध कब लड़ा गया? तो तराइन का द्वितीय युद्ध लड़ा गया था ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में, नाइन्टी टू नाइन्टी थ्री बोल सकते हैं यहाँ पे, तो ऑप्शन नाइन्टी टू नहीं है, तो राइट आंसर बी हो जाएगा। वैसे ग्यारह सौ बानवे ऑप्शन में होना चाहिए था, बट नहीं है तो ये आप लगा सकते हैं, राइट आंसर इज बी. पच्चीसवां क्वेश्चन है, बक्सर का युद्ध कब लड़ा गया था? तो बक्सर का युद्ध लड़ा गया था दोस्तों सत्रह सौ चौंसठ में, यानी कि A is the right answer. छब्बीसवां क्वेश्चन है, पानीपत की तीसरी लड़ाई कब हुई थी? पानीपत की तीसरी लड़ाई हुई थी दोस्तों सत्रह सौ इकसठ में, यानी कि ए राइट आंसर हो जाएगा। सत्ताईसवां क्वेश्चन है, रुहेला का युद्ध कब हुआ था?
तो देखिए सत्ताईसवें क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा रोहिला का युद्ध कब हुआ था? राइट आंसर इज सत्रह सौ चौहत्तर में, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा। अट्ठाईसवां क्वेश्चन है, खुर्दा का युद्ध कब हुआ था? Question number twenty eight right answer क्या रहेगा? खुर्दा का युद्ध कब हुआ था? तो राइट आंसर इज सत्रह सौ पचानवे में, यानी कि C is the right answer. उनतीसवां क्वेश्चन है, द्वितीय भारत पाक युद्ध कब हुआ था? उनतीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा सत्रह सौ इकहत्तर, यानी कि A is the right answer. Question number thirty है, प्रथम अंगल मैसूर युद्ध कब हुआ था? तो प्रथम हुआ था दोस्तों 1767 से 69, यानी कि ए राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी का सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन है, द्वितीय अंगल मैसूर युद्ध कब हुआ था? तो क्वेश्चन नंबर थर्टी वन का राइट आंसर क्या रहेगा दोस्तों? 1780 से चौरासी, यानी कि B is the right answer, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू है, तृतीय अंगल मैसूर युद्ध कब हुआ था? क्वेश्चन नंबर थर्टी टू का राइट आंसर रहेगा 1790 से बानवे, यानी कि C is the right answer. Question number thirty three है, चतुर्थ एंग्लो मैसूर युद्ध कब हुआ था? तो थर्टी थ्री का राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा सेवनटीन नाइन्टी नाइन, यानी कि D is the right answer. Thirty four है, प्रथम विश्व युद्ध कब हुआ था? तो पहला विश्व युद्ध हुआ था 1914-18 के बीच, यानी कि राइट आंसर ए हो जाएगा। द्वितीय विश्व युद्ध कब हुआ था? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा 1939 से 45 के बीच, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। अब देखिए 35 क्वेश्चन में से आप लोगों ने कितने क्वेश्चंस के आंसर सही किए हैं कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। प्रथम भारत पाक युद्ध कब लड़ा गया, यह आपके लिए एक टेस्ट क्वेश्चन है जिसका आंसर हर एक स्टूडेंट को कमेंट बॉक्स में बताना है। प्यारे दोस्तों, अगर आप लोगों ने अभी तक मास्टर PDF नहीं ली है तो इसको जरूर ले लीजिए, क्योंकि इसमें हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स यानी कि सारे सब्जेक्ट मिल जाते हैं मात्र एक सौ सत्तर रुपये में पूरी लाइफ टाइम के लिए। आप ये PDF कितनी बार भी पढ़ सकते हैं। PDF का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स और हमारे व्हाट्सअप नंबर दोनों जगह मिलेगा। लिंक पर क्लिक करना है, पेमेंट करना है, PDF आपको तुरंत ही मिल जाएगी। ठीक है, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर करिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को ऑन रखिए ताकि आगे आने वाली कोई भी वीडियो मिस ना हो। Thank you so much, bye bye everyone, take care, ख्याल रखिए अपना, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।